अगर आपका भी एसबीआई बैंक में यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में खाता है और उसकी चेकबुक तो आपको मिल गई है, आपको ये नहीं पता है कि चेक को किस तरह से फिल करते हैं, किस तरह से भरते हैं, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट गाइड करूंगा और पूरा प्रोसेस बताऊंगा कैसे आप किसी भी चेक को फिल कर सकते हैं, भर सकते हैं और उससे आपके रिजेक्ट होने के चांसेस बहुत ही कम होंगे। सो दोस्तों वीडियो पर बने रहिए। मैं हूं मोहम्मद हुसैन और आप देख रहे हैं TecHelper Husain चैनल। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है इसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें, इससे हमारी आने वाली ऐसी ही और इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएंगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों जब भी आप चेक को भरें तो हमेशा आपको ये ध्यान रखना है कि आप स्टार्टिंग करें यहाँ डेट से। सबसे पहले आपको यहाँ सीधे हाथ पर डेट का एक कॉलम दिया हुआ है, यहाँ पे डी डी करके है तो यहाँ पे आप तारीख को भरें। उसके बाद एम एम है तो यहाँ पे आप महीने को भरें और उसके बाद वाई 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 करके है तो यहाँ पे आपको ईयर को भरना है, जो भी आपका साल चल रहा है। और यहाँ पर जो आप चेक भरेंगे उस चेक की जो डेट है वो आप तीन महीने तक का चेक जो है वो काट सकते हैं, बनाकर दे सकते हैं। यानी जिस टाइम मैं इसको रिकॉर्ड कर रहा हूं वीडियो को उस टाइम उन्नीस नवंबर है, तो दिसंबर, जनवरी और फरवरी यानी फरवरी तक तीन महीने के अंदर की कोई भी तारीख आप यहां पे मेंशन करके ये चेक किसी भी पर्सन को दे सकते हैं। तीन महीने तक दोस्तों ये चेक आपका वैलिड रहता है। अब दोस्तों जब आप डेट को यहाँ पे सही से फिल कर लेंगे उसके बाद आ जाता है पे का ऑप्शन। पे में अगर आपको खुद चेक से पेमेंट लेना है या विड्रॉ वगैरह करना है तो यहाँ पे आपको अपना नेम एंटर करना है, यानी अपना नेम यहाँ पे आपको टाइप कर लेना है, लिख लेना है, या फिर आप योर सेल्फ भी लिख सकते हैं। लेकिन वहीं अगर आप ये चेक किसी को दे रहे हैं तो फिर आपको उसका नाम यहाँ पे भरना है, उसका नाम यहाँ पे डालना है, या तो इंग्लिश में या फिर हिंदी में। उसके बाद दूसरा ऑप्शन इसी के नीचे आता है रुपीज का। तो रुपीज वाले कॉलम में आपको यहाँ पर शब्दों में यानी कि जो वर्ड्स हैं उनमें इस अपने अमाउंट को मेंशन करना है। जैसे सिक्स थाउजेंड रुपीज हैं या फाइव थाउजेंड रुपीज हैं, जो भी है आपका वो आप हिंदी या इंग्लिश में यहाँ पर इसको वर्ड्स यानी शब्दों में लिख सकते हैं। उसके बाद यहीं पे एक और कॉलम आता है जिसमें आपको रुपीज का आइकन बना हुआ है, इसमें आपको न्यूमेरिक में अपने पेमेंट को, अपने अमाउंट को जो है यहाँ पे मेंशन करना है। दो हज़ार है, छह हज़ार है, दस हज़ार है। और जब आप इसको यहाँ पे लिख दें तो उसके बाद आपको स्लैश लगाना है, जो एक इस तरह से टेढ़ा डंडा होता है, उसके बाद आपको डैश लगा देना है जिससे कोई और इसको एडिट ना कर पाए। सेम ऐसा ही आपको तब करना है जब आप यहाँ रुपीज में लिखेंगे ना कि दो हजार रुपया, तो वहां से आगे आपको लाइन खींच लेनी है इस तरह से, जिससे कोई और यहाँ पे इसको बढ़ा न दे यानी एडिट ना कर पाए। इसी तरह यहाँ पे आपको खाता संख्या में अपना अकाउंट नंबर देखने को मिलेगा। सीधे हाथ में सबसे नीचे आपको अपना नाम देखने को मिलेगा, जो भी आपका नाम होगा बैंक अकाउंट में, क्योंकि आप ही अपना चेक भर रहे हैं। तो यहाँ पे आपको सिग्नेचर करना है अपना। इसके अलावा दोस्तों आपको ये ध्यान रखना है जब भी आप चेक को भरें तो ये ध्यान रखें कि ओवर राइटिंग किसी भी जगह ना हो, ना तो डेट को फिल करते टाइम हो, नाम को फिल करते टाइम हो, या किसी भी चीज को आप कर रहे हैं, सिग्नेचर वगैरह आप कर रहे हैं, तो आपकी ओवर राइटिंग नहीं होनी चाहिए। ओवर राइटिंग के चलते आपका चेक बाउंस हो सकता है, आपको पेनल्टी लग सकती है। तो एक साइन तो आपको यहां पे करना है, उसके बाद आपको इसी के पीछे दो साइन करने हैं। आप किसी भी जगह दो साइन अपने कर देंगे पीछे, और चाहें तो अपना एक मोबाइल नंबर भी वहां पर लिख सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि अगर आप सामने वाले पर्सन के नाम से भी चेक बना रहे हैं और आप चाहते हैं कि उसको इंस्टेंट कैश मिल जाए बैंक में, तो आप इसको ऐसे ही रहने दीजिए, वरना आप यहां पे आप देख रहे होंगे इसमें इमेज में, तो आप जो हमारी लेफ्ट साइड है चेक की, उसके अपर में आप इस तरह से दो लाइन खींच देंगे, या तो ऐसे रहने दे, वरना आप वहां पे ए सी लिख के और पे लिख सकते हैं या पे लिख सकते हैं। तो फिर ये जो अमाउंट है चेक का, वो चेक का अमाउंट वो विड्रॉ नहीं होगा, डायरेक्ट कैश में कन्वर्ट नहीं होगा, बल्कि उस इंसान को, उस पर्सन को, उस चेक को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कराना होगा पेमेंट को, और फिर वो अपने बैंक से ही इसको विड्रॉ कर पाएगा।
सो I hope दोस्तों वीडियो आपको काफी इंफॉर्मेटिव लगा होगा। इसी तरह की और इंफॉर्मेटिव वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।